नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर, Jharkhand में रेड अलर्ट जारी। बांग्लादेश के तट पर साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर Jharkhand में देखने को मिला। राज्य के कई जिलों में पिछले 24 घंटे से रुक रुक कर बारिश हो रही है। सोमवार की अहले सुबह से राज्य के लगभग सभी जिलों में तेज बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने कई जिलों में रेड, ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, राज्य के छह जिले गुमला, खूंटी, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम व पश्चिमी सिंहभूम में रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं रांची, लोहरदगा, लातेहार, पलामू व गढ़वा में ऑरेंज और चतरा, कोडरमा, गिरिडीह, हजारीबाग, रामगढ़, बोकारो व धनबाद में येलो अलर्ट जारी किया गया है। 16 व 17 सितंबर को गढ़वा, पलामू, लातेहार में ऑरेंज अलर्ट, वहीं चतरा, लोहरदगा, गुमला और सिमडेगा में येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान कहीं-कहीं पर गर्जन के साथ वज्रपात की भी संभावना है। हवा की रफ्तार 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा तक रह सकती है। मौसम विभाग ने अगले 48 घंटे के दौरान साइक्लोनिक सर्कुलेशन डिप्रेशन के धीरे-धीरे कमजोर होकर दबाव के क्षेत्र में तब्दील हो जाने तथा Jharkhand और उत्तरी छत्तीसगढ़ होते हुए पश्चिम की ओर बढ़ने की संभावना जताई है। रांची में Pm Modi से हुई Hemant Soren की मुलाकात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren की रविवार को मुलाकात हुई है। दोनों नेताओं ने एक दूसरे का गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री को उपहार भी दिए हैं। बता दें, कर्मा पर्व की सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand की यात्रा पर आए थे। उनके विमान की सुबह नौ बजकर पाँच मिनट पर रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर लैंडिंग हुई। खराब मौसम की वजह से एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर को जमशेदपुर के लिए उड़ान भरने की अनुमति नहीं मिली। प्रधानमंत्री को जमशेदपुर के सोनारी एयरपोर्ट के लिए उड़ान भरनी थी। परमिशन नहीं मिलने की वजह से उन्हें दो घंटे से अधिक समय तक बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर इंतजार करना पड़ा। इससे पहले मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एयरपोर्ट पर Pm Modi से मुलाकात की है। इस मुलाकात के दौरान पीएम नरेंद्र मोदी और Jharkhand के मुख्यमंत्री ने एक दूसरे का स्वागत किया। Hemant Soren ने Pm Modi को अंग वस्त्र और मूर्ति का उपहार भी दिया है। इस दौरान दोनों नेता प्रसन्न मुद्रा में नजर आए। रांची से सड़क मार्ग से जमशेदपुर के लिए रवाना हुए पीएम का काफिला। करीब दो से अढ़ाई घंटे के इंतजार के बाद आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला जमशेदपुर के लिए रवाना हो गया है। प्रधानमंत्री के Jharkhand में रविवार को चार कार्यक्रम तय हुए थे। इनमें से दो कार्यक्रम में वह ऑनलाइन शामिल हुए। एक कार्यक्रम को रद्द कर दिया गया। एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पीएम की यात्रा के कार्यक्रम में बदलाव करना पड़ा। बता दें, प्रधानमंत्री को रविवार को टाटा नगर स्टेशन से Jharkhand, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश को छह vande Bharat express ट्रेनों की सौगात देनी थी। वहीं स्टेशन परिसर में ही ग्रामीण विकास विभाग के कार्यक्रम में उनको शामिल होना था। इसके बाद Pm Modi का एक रोड शो बिष्टुपुर में होना था। रोड शो के बाद प्रधानमंत्री को बिष्टुपुर के गोपाल मैदान में एक विशाल जनसभा को संबोधित करने का भी कार्यक्रम तय था।
Jharkhand के तीन दुश्मन झामुमो, कांग्रेस और आरजेडी। Jharkhand विधानसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रदेश में सत्तारूढ़ गठबंधन पर रविवार को जमकर हमला बोला है। जमशेदपुर में उन्होंने कहा है कि Jharkhand के तीन दुश्मन हैं, इनके नाम Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल। पीएम मोदी ने कहा है कि लोकसभा चुनाव के दौरान मैं Jharkhand आया था, तब देश में बड़े बड़े झूठ, बड़ी बड़ी अफवाहें, झूठ बोलने की मशीन और देश को बांटने और तोड़ने वाली ताकतों का आपका आशीर्वाद भारी पड़ा। उन्होंने कहा है कि आपका भरोसा मोदी पर है, मध्यम वर्ग का भरोसा मोदी पर है। इस भरोसे को कायम रखने के लिए मोदी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगा। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत माता की जय के नारे भी लगाए। गोपाल मैदान में भारी भीड़ को संबोधित करते हुए कहा है कि हमारा रिश्ता अपनेपन का है, Jharkhand का सपना भाजपा का अपना सपना है। पीएम मोदी ने कहा है कि पहली बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने Jharkhand के पिछड़े जिलों के विकास की चिंता की है। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत भाजपा की सरकार ने ही की है। अबुआ आवास का आवेदन फेंकने पर बीडीओ सीओ का वेतन रुका। गुमला के सिसई के पंडरानी गांव में पिछले दिनों संपन्न आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में अबुआ आवास योजना के लिए ग्रामीणों द्वारा जमा किए गए आवेदन पत्रों को शिविर में फेंके जाने की घटना को उपायुक्त ने गंभीरता से ले लिया है और पूरे मामले की जांच के आदेश दिए हैं। जांच की अवधि समाप्त होने तक सिसई के प्रखंड विकास पदाधिकारी और अंचल अधिकारी के वेतन भुगतान में तत्काल प्रभाव से अगले आदेश तक के लिए को स्थगित कर दिया गया है। कहा है कि जांच में दोषी पाए जाने वाले अधिकारियों व कर्मियों के निलंबन की कार्रवाई के लिए राज्य सरकार को प्रेषित करने की बात कही है। ट्रेन के बाद अब वंदे भारत मेट्रो चलाने की घोषणा। देश के मध्यम और गरीब जनता के लिए भी अमृत भारत ट्रेन जनवरी 2025 से शुरू होगी। इसमें स्लीपर सहित जनरल डिब्बों की व्यवस्था होगी। टाटा नगर रेलवे स्टेशन से vande Bharat express के उद्घाटन कार्यक्रम में रेलवे के चेयरमैन सतीश कुमार भी पहुंचे थे। वहीं रेलवे एग्जीक्यूटिव क्लास के साथ साथ आम जनता का पूरा ख्याल रखती है, इसलिए आम जन के लिए जनवरी से अमृत भारत ट्रेन की शुरुआत की जा रही है, जिसका किराया वंदे भारत की अपेक्षा कम होगी, लेकिन सुविधाएं वही रहेगी। वहीं उद्घाटन के दौरान चेयरमैन ने बताया है कि वर्तमान में पूरे देश में 110 वंदे भारत ट्रेन का परिचालन हो रहा है। ग्यारह नई ट्रेनों का परिचालन शुरू होने के साथ ही यह संख्या बढ़कर 121 हो जाएगी। हम लगातार वंदे भारत की संख्याओं में बढ़ोतरी करते जा रहे हैं। पश्चिमी सिंहभूम में नदी में नहाने गए युवक को भालुओं ने मार डाला। पश्चिमी सिंहभूम जिले के तातनगर ओपी क्षेत्र के कुम्बरम गांव के गुलिया मुर्दा निवासी उन्नीस वर्षीय मुकेश हेम्ब्रम को भालू ने हमला कर मार डाला। घटना रविवार सुबह करीब छः बजे की है। मुकेश सुबह खरकई नदी नहाने के लिए जा रहा था कि घर के बगल हिंदू वीर जंगल के पास दो भालुओं से भिड़ंत हो गई। दोनों भालू में एक नर और मादा था। दोनों ने मिलकर हमला कर दिया। अचानक हुए हमला से खुद को बचा नहीं पाए। गंभीर रूप से घायल मुकेश ने घटनास्थल पर ही दम तोड़ दिया।
Pm Modi जो कहते हैं वो करते हैं शिवराज सिंह। टाटानगर स्टेशन में वंदे भारत के ऑनलाइन उद्घाटन के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उपस्थित लोगों को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि मोदी प्रधानमंत्री नहीं, आपके परिवार के सदस्य हैं। वे सदैव जनता व गरीबों के कल्याण के लिए कार्य करते हैं। वे गरीबों के बारे में सोचते हैं। इस कारण प्रधानमंत्री आवास योजना को पहली बार प्रधानमंत्री बनते ही प्रारंभ किया। उन्होंने कहा है कि कोई गरीब पक्का मकान से वंचित नहीं रहेगा। पीएम जो कहते हैं वो करते हैं। दो पहिया वाहन वालों को भी पीएम आवास मिलने लगा है। टाटानगर रेलवे स्टेशन में उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए केंद्रीय कृषि मंत्री एवं Jharkhand के प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रधानमंत्री ने टाटा नगर में 660 करोड़ रुपए से अधिक की विभिन्न रेल परियोजनाओं का जो शिलान्यास किया, वह देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में सहायता करेगी। निशिकांत दुबे बोले, भागलपुर हावड़ा वंदे भारत बड़ा तोहफा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिन छह वंदे भारत ट्रेनों की रविवार को सौगात दी है, उनमें एक भागलपुर हावड़ा वया दुमका vande Bharat express भी शामिल है। दुमका पहुँचने पर इस ट्रेन के पायलट और सह पायलट का लोगों ने फूल मालाओं से स्वागत किया। लोगों ने सेल्फी ली। खुद गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे इस ट्रेन पर सवार होकर हंसडीहा से नोनीहाट और फिर नोनीहाट से दुमका पहुँचे। इस दौरान उन्होंने तीनों जगह लोगों को संबोधित किया। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने कहा है कि इस क्षेत्र का अपेक्षित विकास होना चाहिए था, वह नहीं हुआ है। जो काम हुआ उसे प्रधानमंत्री ने किया है। जिकरा फॉल में डूबने से छात्र की मौत। रांची जिले के बुढ़मू थाना क्षेत्र के जिकरा फॉल में रविवार को आईटीआई मेजर कोठी के पास रहने वाला आर्यन उरांव डूब गया। ग्रामीणों ने उसे निकालने का प्रयास किया, लेकिन सफलता नहीं मिली। खबर मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुँची और आर्यन को पानी से निकालने का प्रयास किया। हालाँकि उसे फॉल से बाहर नहीं निकाला जा सका। आर्यन दोस्तों के साथ जिकरा फॉल घूमने गया था। वह गोस्सनर कॉलेज का छात्र था। आदिवासी महिला ड्राइवर टाटा पटना वंदे भारत को लेकर हुई रवाना। पीएम नरेंद्र मोदी रविवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए छह vande Bharat express ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। खराब मौसम के कारण Pm Modi रांची से टाटा नगर रेलवे स्टेशन के लिए रवाना नहीं हो पाए। पीएम के हरी झंडी दिखाते ही टाटा पटना वंदे भारत ट्रेन खुल गई, लेकिन इसमें खास बात यह रही कि इस ट्रेन को महिला लोको पायलट लुटिया भगत और पुरुष लोको पायलट सुनिका मुंडा ने चलाया है। लुटिया भगत इस रेलवे जोन की पहली महिला लोको पायलट है। यह महिला सशक्तिकरण और भारतीय रेलवे में महिलाओं की बढ़ती भूमिका का प्रतीक है। ट्रेन में करीब 600 यात्री सवार हैं, जिसमें क्विज के विजेताओं को भी जगह दी गई है। कोच सी वन में तीस बच्चे हैं, जबकि चौदह लोकल अचीवर बच्चे को ट्रेन की यात्रा कराई गई। वहीं अवार्ड विनर बच्चों को वंदे भारत में सफ़र करने का भी मौका मिला है।
साहेबगंज में करम विसर्जन के दौरान डूबी चार बच्चियाँ। रविवार के अहले सुबह राजमहल थाना क्षेत्र में करम पूजा के करम डाल विसर्जन करने के दौरान तेनवा नाला नदी में चार बच्ची डूब गए। तीन बच्ची को सुरक्षित बाहर निकाला गया, वहीं एक बच्ची की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार राजमहल थाना क्षेत्र टेकबथान गाँव निवासी मुकेश यादव के नौ वर्षीय पुत्री प्रियंका कुमारी एवं रिया कुमारी, चचेरी बहन विकास यादव की पुत्री सोनाक्षी कुमारी तथा प्रदीप यादव की पुत्री चंदन कुमारी के साथ चारों बच्ची सुबह पाँच बजे गाँव से लगभग 500 मीटर की दूरी गाँव के बीच बने तेंदुआ नाला में करम पूजा समाप्ति की झुंड अन्य सामग्री की विसर्जन करने गई थी। विसर्जन करने के दौरान चारों बच्ची डूबने लगी थी। Pm Modi की रैली पर झामुमो का पलटवार, कहा भूतों का जमावड़ा है भाजपा। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जमशेदपुर में लगाए गए आरोपों पर पलटवार किया है। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि नरेंद्र मोदी Hemant Soren से डर गए हैं। मोदी अपने भाषण में भूत भूत की रट लगा रहे हैं। सच्चाई यह है कि वे जिस मंच पर भाषण दे रहे थे वहां शिवराज सिंह चौहान को छोड़कर सारे के सारे नेता भूत ही थे। उन्होंने कहा है कि शिवराज को छोड़कर बाकी सभी नेता दूसरे दलों से आए हैं। कोई जेएमएम, कोई कांग्रेस, कोई जेबीएम का भूत वहां था। भाजपा के 240 सांसदों में 115 सांसद भूत हैं, पंचानवे सांसद तो कांग्रेस के भूत हैं। हिमंत बिस्वा शर्मा पर हमला बोलते हुए सुप्रियो ने कहा है कि असम और मणिपुर के सीएम भी भूत हैं। मंच का संचालन जो कर रही थी वह भी भूत थी। इरफान अंसारी ने कहा, Jharkhand के गरीबों को नहीं चाहिए मोदी का आवास। Jharkhand सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि Jharkhand के गरीबों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आवास नहीं चाहिए। पाँच साल बाद उनकी नींद खुली है, चुनाव को देखकर वे यहाँ आए हैं। इरफान अंसारी ने कहा है कि पिछले पाँच सालों से हमारा विभाग लगातार केंद्र सरकार से आवास की मांग करता रहा, लेकिन हमारी एक भी बात नहीं सुनी गई। उन्होंने कहा है कि Hemant Soren ने राज्य के गरीबों के लिए अबुआ आवास योजना आरंभ की। अब चुनाव नज़दीक है तो प्रधानमंत्री को गरीबों की याद आ रही है। उनकी असली मकसद गरीबों को आवास देना नहीं बल्कि उन्हें ठग कर उनका वोट लेना है। अंसारी ने आरोप लगाया है कि भाजपा गरीबों के नाम पर साजिश रच रही है और जल्दबाजी में घोषणाएँ कर रही है। गरीबों के प्रति उनके मन में कोई दया या संवेदना नहीं है। बीपीएससी टीआरई 3.0 का आंसर की जारी। बीपीएससी के तरफ से कक्षा एक से पाँचवीं की शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए फाइनल आंसर की रविवार की देर शाम जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस परीक्षा का प्रोविजनल आंसर की अगस्त के महीने में ही जारी कर दिया गया था, जिसके बाद दो से पाँच सितंबर तक उम्मीदवारों के पास ऑब्जेक्शन दर्ज कराने का समय था। इस आंसर की के बाद ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि बीपीएससी के तहत हुई अन्य शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के भी फाइनल आंसर की जल्द ही जारी हो जाएँगे।
तेनुघाट डैम और दामोदर नदी का जल स्तर बढ़ा। बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव का असर रविवार को बेरमो कोयलांचल में भी देखने को मिला है। सुबह में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश हुई। इसके बाद पूरे दिन रुक रुक कर झमाझम बारिश होती रही। बता दें, तेनुघाट डैम के छह गेट खोल दिए जाने के कारण दामोदर नदी का जलस्तर बढ़ गया है। कई क्षेत्रों व सड़कों में जल जमाव हो गया है। शनिवार से हो रही बारिश के कारण तेनुघाट डैम का जल स्तर बढ़ गया। पूर्वानुमान को लेकर पहले से ही तीन रेडियल खोल दिए गए थे। रविवार की सुबह और तीन रेडियल गेट खोल दिए गए। डैम से दामोदर नदी में बारह हजार क्यूबिक पानी प्रति सेकेंड छोड़ा जा रहा है। इससे दामोदर नदी में पानी का स्तर बढ़ गया है और नदी के किनारे रहने वाले लोगों को अलर्ट जारी किया गया है। गया हावड़ा वंदे भारत का ढोल नगाड़ों के साथ स्वागत। ट्रेन संख्या जीरो दो तीन जीरो चार गया हावड़ा vande Bharat express प्लेटफॉर्म संख्या एक पर आ रही है। रेलवे की ओर से यह घोषणा होते ही लोगों की नजरें पटरियों की ओर टिक गई। गया की ओर से जैसे ही ट्रेन आती दिखी तो लोग भारत माता की जय, वंदे मातरम के नारे लगाने लगे। ढोल और नगाड़े बजने लगे। हाथों में तिरंगा लिए लोग नाचते और नारा लगाते रहे। यह दृश्य धनबाद स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या एक पर दिखा। बता दें, रविवार की दोपहर दो बजकर सत्ताईस मिनट पर vande Bharat express के प्लेटफॉर्म संख्या एक पर प्रवेश करते ही लोगों में सेल्फी लेने की होड़ लगी थी। ट्रेन के रुकने और गेट खुलने के बाद लोग इसमें घुसे और इसकी खूबसूरती को निहारते रहे। Pm Modi देवघर एम्स की इमरजेंसी सेवा का करेंगे उद्घाटन। गोड्डा से बीजेपी सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने देवघर के बैद्यनाथ धाम स्टेशन पर उद्घाटन समारोह को संबोधित किया। उन्होंने कहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी अक्टूबर में देवघर आ सकते हैं। वे एम्स की इमरजेंसी सेवा का उद्घाटन करेंगे। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए बड़ा सोचने की नसीहत दी है। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने कहा है कि कुछ लोग कहते हैं कि vande Bharat express में ज़्यादा किराया है, इससे क्या होगा? अब बड़ा सोचना है, निशाने से ऊपर मारो नहीं तो वार खाली जाएगा। आज स्कूली बच्चे जब इस vande Bharat express को देखेंगे तो डॉक्टर, इंजीनियर और आईएएस बनने का प्रयास करेंगे। बच्चे अपने माता-पिता को बनारस लेकर जाएंगे। कुछ लोग पिंडदान करने गया जाएंगे। हमेशा एक सपना बनाइए। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने कहा है कि जब वे देवघर में हवाई सेवा की बात करते थे तो लोग विश्वास नहीं करते थे। आज दिल्ली और बेंगलुरु की हवाई सेवा है। उनकी बहन की मृत्यु भले ही इलाज के बगैर हो गई, लेकिन अब एम्स बनने के बाद दूसरे की बहनों की मृत्यु इलाज के बगैर नहीं होने देंगे। गढ़वा में दो साइबर अपराधी गिरफ्तार। गढ़वा पुलिस ने दो साइबर अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। दोनों अपराधी फर्जी फोन पे ऐप बनाकर सीएसपी संचालकों को चूना लगाता था। पुलिस को मामले की भनक लग गई। इसके बाद पुलिस ने जाल बिछाकर दोनों अपराधियों को शिकंजे में ले लिया है।
बिष्णुपुर पुलिस ने पलामू जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र से दो साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, थाना प्रभारी राहुल कुमार सिंह ने बताया है कि दोनों अपराधी फर्जी फोन पे ऐप से ठगी करता था। फर्जी फोन पे ऐप बनाकर सीएसपी संचालकों से ठगी करते थे। उनके क्यूआर कोड को स्कैन कर अपने मोबाइल के माध्यम से पैसा भेज देते थे। उनसे कैश पैसा लेते थे, जबकि सीएसपी संचालकों के अकाउंट में पैसा नहीं पहुंचता था। हेमंत की भाभी और चंपाई सोरेन के लिए पीएम का छलका दर्द। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जमशेदपुर पहुंचे। उन्होंने बिष्टुपुर के गोपाल मैदान में जनता को संबोधित किया। मोबाइल टॉर्च जलाकर प्रधानमंत्री का लोगों ने स्वागत भी किया है। वहीं असम के मुख्यमंत्री हिमंता ने भी जोश भरा। Pm Modi ने कहा है कि आमने सामने आकर बातचीत करूंगा, इसलिए मैंने सड़क मार्ग से आया। साथियों, कोई भी रुकावट मुझे आपसे अलग नहीं कर सकती। मैं आपके दर्शन किए बिना वापस नहीं जाऊंगा। करम पर्व की बधाई देते हुए उन्होंने कहा है कि उत्सव के इस माहौल में Jharkhand को छह नई वंदे भारत ट्रेन मिली है। इन ट्रेनों से युवाओं के लिए रोजगार व प्रगति के अवसर बनेंगे। आज हजारों गरीबों को पीएम आवास योजना के तहत पक्के घर भी मिले। करम पूजा के दिन बहनें इस घर में प्रवेश कर पाएंगे। वहीं Pm Modi ने कहा है कि लोकसभा चुनाव में मोदी को हराने के लिए सारा विपक्ष एकजुट था, लेकिन आपका आशीर्वाद उन सब पर भारी पड़ा। देश को मोदी पर भरोसा है, युवाओं मध्यम वर्ग का भरोसा मोदी है। दुर्गा पूजा पंडाल को पुलिस ने फिर से रोका। रांची के पुरानी विधानसभा मैदान में दुर्गा पूजा पंडाल के निर्माण को पुलिस ने फिर से रोक दिया है। इससे पहले श्री रामलला पूजा समिति के मुख्य संरक्षक सह केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री सह रांची सांसद संजय सेठ ने बयान दिया था कि किसी भी कीमत पर कोई माई का लाल इस पूजा को रोक नहीं सकता। इस बयान के 24 घंटे के अंदर रविवार को पुलिस ने दोबारा काम रुकवा दिया है। पुलिस की ओर से बिना परमिशन के पंडाल निर्माण की बात कही जा रही है। जानकारी के अनुसार मैदान परिसर के चारों ओर लगभग एक दर्जन पुलिसकर्मी तैनात हैं ताकि पंडाल का निर्माण न हो सके। पुलिस ने काम कर रहे कारीगरों को काम बंद रखने को कहा है। इधर श्री राम लला पूजा समिति ने पुराना विधानसभा मैदान में बैठक बुलाई है। बता दें कि पुराना विधानसभा मैदान में श्री राम लला पूजा समिति द्वारा भव्य दुर्गा पूजा पंडाल का निर्माण कराया जा रहा है। वहां अंठानवे लाख रुपए की लागत से अयोध्या धाम के श्री राम लला मंदिर के प्रारूप पर पंडाल बनाया जा रहा है। धन्यवाद।